Hello Friends, कैसे हैं आप लोग। आज मैं बात करने वाला हूँ बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर में यार। आप सभी के मन में सवाल जरूर उठता होगा कि जो आपके पंखे घर में लगे होते हैं वो गंदे क्यों हो जाते हैं, वो ब्लैक कलर का बिल्कुल क्यों हो जाता है। ठीक है, जबकि आपको पता है कि जो पंखा है वो धूल को साफ़ कर देती है, धूल को उड़ा देती है, फिर उसमें गंदगी क्यों लग जाता है। तो चलिए इसके बारे में बात करेंगे। आपको आपको पता है कि देश भर में गर्मी का दौर शुरू हो चुका है। ऐसे में पंखे के बिना व्यक्ति एक मिनट भी रहना पसंद नहीं करता। हम में से कई लोग टेबल पंखे, सीलिंग पंखे, अन्य प्रकार कई पंखे का इस्तेमाल करते हैं। मगर दोस्तों, कभी आपने सोचा है जो पंखा आपको हवा देता है, जिस हवा से धूल साफ़ हो जाया करती है, वही पंखे अक्सर धूल के कारण गंदा क्यों हो जाता है? तो इसका कारण मैं आपको बताता हूँ। यह पंखे की बनावट। तो पंखे का जो बनावट है ना, यही उसके गंदे होने का कारण है। ये सवाल मेरे मन में भी था। इस सवाल को हल करने के लिए मैंने बहुत से लोगों से इसके बारे में पूछा। इन्हीं से इन्हीं में से मुझे एक इलेक्ट्रिशियन मिला, जिसने मतलब इलेक्ट्रिकल काम करने वाला एक व्यक्ति मिला। उसने बताया कि पंखे की जो पंखुड़ियाँ होती है, पंखे की पंखुड़ियों की बनावट ही उसके गंदे होने का कारण है। अगर आप इन पंखुड़ियों में थोड़ा परिवर्तन करते हैं तो ये पंखे गंदे नहीं होंगे, मगर ऐसा करने से आपको क्या होगा, पंखा आपको हवा नहीं देगा, नीचे की तरफ, ऊपर की तरफ हवा देगा। तो पंखे के गंदे होने की प्रक्रिया मैं आपको समझाता हूँ। जब आप पंखे को ध्यान से देखोगे तो आप पाएंगे कि उस पंखे की पंखुड़ियों की बनावट एक विशेष प्रकार की होती है। पंखे में अन्य कई प्रकार के उपकरण लगे हुए होते हैं, मगर पंखे में लगी हुई बिजली की मोटर के कारण ही पंखुड़ियाँ गोल गोल घूमती है, जिससे पंखे के पीछे की ओर मौजूद हवा के कणों को अपनी ओर आकर्षित करती है और उन्हें आगे की ओर धक्का देती है। और हम सब ये जानते हैं कि हवा में नमी होती है, इसी नमी के कारण यह प्रक्रिया हो रही होती है। तब नमी पंखुड़ियों, जब तो जो नमी है वो पंखुड़ियों में चिपक जाती है और वह भाग थोड़ा सा गीला हो जाता है। पंखुड़ी के गीला होने पर हवा में मौजूद धूल के बारीक कण उस पर चिपक जाते हैं और वे पंखा गंदा हो जाता है, जो आपको सप्ते भर में या महीने भर में उसको साफ़ करना पड़ता है। अदरवाइज़ वो पंखा जो सफ़ेद है वो काले कलर का हो जाता है। तो चलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको पंखे की जो गंदा होने का जो कारण है वो बिल्कुल समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो आप कोशिश मत कीजिएगा पंखे को बनावट को चेंज करने का या उसको छूने का, आप उसको साफ़ कर लीजिए, वो ज़्यादा बेटर है, ताकि आपको हवा अच्छे से मिलती रहे। चलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलो फ्रेंड्स, अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।